ये कोई छोटा बच्चा है, तुम्हें इस बच्चे को पकड़ना है, तो तुम क्या ऐसा करोगे कि तुम अपने हाथ को जाइजेंटिक बना लोगे और फिर आप कहोगे कि मैंने इस बच्चे को पकड़ लिया, या फिर आप ऐसा करोगे कि आप बच्चे का हाथ फाड़ के बोलोगे कि देखो मैंने बच्चे को पकड़ लिया। कैसे पकड़ते हैं हम किसी को?
सर हाथ ही पकड़ लो।
हाथ पकड़ सकते हैं। चलिए बच्चे की बात छोड़िए, दोस्तों की बात करते हैं। आप दोस्तों को कैसे कैसे पकड़ सकते हो?
हाथ से, कपड़ों से, बालों से भी।
हाथ से, कपड़ों से, बालों से, गर्दन से, कमर से, टांगों से, पैरों में पकड़ सकते हो। <laughs> तो इमेजिन कीजिए, एक तो है हैंड जो कि बाइंडिंग साइट है, ठीक है, और एक है बॉडी का कोई पार्ट जिससे आप बाइंड कराने वाले हो। तो जो ये बाइंडिंग साइट है इसका एक नाम है, और जिससे ये बाइंड करने वाला है, मालूम पड़ा कि आपने क्या कर लिया कि आपने किसी सामने वाले के बाल पकड़ लिए। तो जो आपने पकड़ा है उसके बाल और जिस चीज से आपने पकड़ा है, इन दोनों के नाम होते हैं एंटीबॉडी वाली कहानी में। मान लीजिए हमने कहा कि ये मेरे पास एक एंटीबॉडी है, एक जनरल सा एंटीबॉडी, और ये कोई एंटीजन है जिससे वो यहाँ आके बाइंड कर गया। तो जो ये एंटीजन की बाइंडिंग साइट है इसको तो हम बोलते हैं एपिटॉप। जैसे सपोज ये एक बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया के सरफेस पर काफ़ी सारे ग्लाइकोप्रोटीन्स वगैरह निकले हुए हैं, ग्लाइकोलिपिड्स भी हैं, कार्बोहाइड्रेट निकले हुए हैं, फ्लैजिला भी है और अंदर इसका डीएनए है। तो मालूम पड़ा कि आपका एंटीबॉडी आकर के यहाँ बाइंड कर गया। तो जिस पार्ट से ये बाइंड किया इसे हम बड़ा करके देख लेते हैं। तो मान लीजिए यहाँ पे कुछ मॉलिक्यूल्स लगे हुए हैं और इन मॉलिक्यूल से आपके एंटीबॉडी का पार्ट आकर चिपका है। तो जो ये हिस्सा है जिससे वो चिपका है, इस हिस्से को हम बोलेंगे epitope. The site of antigen on which antibody can bind. तो मेरा पहला क्वेश्चन ये है, इस बैक्टीरिया के ऊपर कितने एपिटोप होंगे?
1, ऑप्शन नंबर 1 है 1, ऑप्शन नंबर 2 है हंड्रेड्स, ऑप्शन नंबर 3 है थाउजेंड्स, ऑप्शन नंबर 4 है मिलियंस। क्या बोलते हो?
सर मिलियंस हो सकते हैं।
बैक्टीरिया के लिए मिलियंस थोड़ा सा बड़ा वर्ड हो जाएगा, तो हम अपने आप को खुश कर सकते हैं थाउजेंड्स के आसपास। ठीक है, ये मिलियन क्यों होता है, मतलब क्यों मैं मिलियन से बचना चाह रहा हूं, मैं समझा दूंगा इस बात को, क्योंकि बैक्टीरिया का जो साइज है उसमें कितने सरफेस के ऊपर मॉलिक्यूल पाए जाते हैं, उस बेस पे हम लोग मिलियन से बचना चाहेंगे। अगर कोई हम यूकैरियोटिक सेल की बात कर रहे होते तो बात अलग थी। अब दूसरी बात यह है कि क्या जितने भी एपिटोप होंगे सबके सब ऐसे ही होंगे?
No sir.
No भाई, हो सकता है कोई एंटीबॉडी यहां आके चिपक जाए, कोई एंटीबॉडी बेस में आके चिपक जाए, कोई एंटीबॉडी फ्लैजेला पे आके चिपक जाए। तो मतलब अलग अलग जगह पर बाइंडिंग साइट पॉसिबल है। इसे अब सिंपल भाषा में ले लेते हैं हम लोग। मान लीजिए कि ये एक एंटीजन है, इस एंटीजन पर ये जो मैंने डिफरेंट शेप दिखा रहा हूं ये डिफरेंट बाइंडिंग साइट्स हैं। तो this is epitope 1, this is epitope 2, this is epitope 3, this is epitope 4। एक लड़का ना शादी के चक्कर में किसी लड़की को देखने के लिए गया, तो लड़की ने क्या खाना वाना सब बना रखा था बढ़िया तरीके से, और लड़के को ये चाहिए था कि भाई खाना बनाना आता हो लड़की को, मतलब उसकी शर्त यही थी कि वो उस लड़की शादी करना चाहता है, इसको खाना बनाना आता हो। तो जब खाना खाने के लिए बैठे तो फुलके आए, फुलके रोटी बहुत मस्त पकले, फुटबॉल की तरह फूले हुए और गोल्डन ब्राउन, ना तो कहीं से जले थे ना कहीं से कच्चे थे। और जब ऐसा उन्होंने खाना शुरू किया तो वाह वाह क्या बात है। लड़के ने डरते डरते पूछ लिया, ये फुलके किसने बनाया? तो लड़की की मां ने बताया कि ये लड़की ने बनाया। बस फिर क्या बात थी, लड़के ने फटाफट हाँ भर दी और शादी हो गई उनकी। शादी की रस्में रिवाज करने के बाद में खाने का टाइम आया, तो फुलके तो लाजवाब बनाए, बट सब्जी में कहीं आलू कच्चे थे तो कहीं नमक तेज था तो कहीं मिर्च तेज था तो कहीं कुछ था ही नहीं।
फिर लड़के को याद आया कि उसने तो पूछा ही नहीं था कि सब्जी किसने बनाई उस टाइम। तो जैसे हम जानते हैं कि कई बार जो हमारे डिसीजंस होते हैं वो किसी एक प्रॉपर्टी पर टिके होते हैं और हम लोग एज्यूम कर लेते हैं कि बाकी सब भी बढ़िया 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 होगा, मे बी ना हो, मे बी हो। अब जैसे यहां अगर मैं कहूं इस एंटीजन के पास में 4 एपिटॉप हैं, 4 डिफरेंट टाइप के एपिटॉप। और फिलहाल जो मैंने डायग्राम दिखा रखा है इसमें एक टाइप का एक ही एपिटॉप है। हो ये भी सकता है कि हर टाइप के मल्टीपल एपिटॉप्स अवेलेबल हो। समझे बात को? यहां एपिटॉप्स का मतलब है वो मॉलिक्यूल्स जिनसे एंटीबॉडी बाइंड कर सकते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं? अब क्या हुआ, सिंपल करके डायग्राम ले लेते हैं। ये हमारे पास antigen which contains 4 type of epitope। मैं फिलहाल इनको सिंगल सिंगल यूनिट्स के रूप में दिखा रहा हूं। और ये एंटीजन हमारी बॉडी में एंटर किया, हमारी बॉडी में एंटर करते ही इसका सामना हुआ डिफरेंट काइंड के इम्यून सिस्टम की सेल्स के द्वारा। कहानी घूमते घूमते अल्टीमेटली एंटीबॉडी बनाने वाली सेल तक पहुंची। कौन सी सेल्स है एंटीबॉडी बनाने वाली? B cell. इन्हें हम फिलहाल बोल रहे हैं यह है naive B cell. Naive B cell का मतलब है जिन्होंने आज तक एंटीजन नहीं देखा है। जैसे तुम्हें याद होगा कि देहरादून में एक इंडियन मिलिट्री अकेडमी है, वहां पे आर्मी के लिए ऑफिसर्स रेडी किए जाते हैं। तो जब वो पास आउट करते हैं उस टाइम तक वो गोली चलाना, दुश्मन से लड़ना सीख चुके होते हैं। Now the important question, during their training क्या उन्होंने कभी असली दुश्मन का सामना किया था? नहीं। तो वहां पर उनके पास कुछ एबिलिटीज डेवलप हुई हैं, बट हमें नहीं पता कि फ्रंट के मैदान पर, मतलब जब हम फ्रंट पर पहुंच जाएंगे जंग के मैदान में, तो क्या वहां पर उनकी वो फीचर्स हमारे काम की हैं या नहीं। लेकिन फिर जब दुश्मन हमला करता है तो मालूम पड़ा कि भाई एक के पास प्लानिंग के बड़े अच्छे गुण थे, एक के पास रफ कंडीशन में देर तक चलते रहने के अच्छे गुण थे, एक के पास पहाड़ों पर चढ़ने के गुण थे। तो इन्हीं सब गुण की वजह से वो कामयाब रहे अपने अपने मिशंस में।
अब मान लीजिए हमारे पास नॉर्मली क्या होता है कि हमारे पास बहुत सारी बी सेल्स होती हैं, लाखों करोड़ों की मात्रा में बनी बनाई रखी हुई हैं। ये हैं ट्रेंड बी सेल, ये रेडी टू अटैक हैं, लेकिन अभी तक इन्होंने आज तक अपने हाथ नहीं आजमाए। अब मान लीजिए हमारे पास एक ऐसी बी सेल है जिसके पास एक इस तरह का एंटीबॉडी है। अभी एंटीबॉडी तो वही होता है जो आप देखते हो, ठीक है, लेकिन मैंने एपिटॉप की कंप्लीमेंट्री सीक्वेंस बनाने के लिए मैं इस तरह की शक्लें दिखा रहा हूं आपको। एक इस तरह का एंटीबॉडी है और एक इस तरह का एंटीबॉडी है। तो यहां पर मेरे पास एपिटॉप नंबर 1 है, 2 है, 3 है एंड 4 है। तो बताइए जरा इनमें से मेरे पास जो ए, बी और सी, ये तीन तरह की बी सेल मैंने आपको दिखाई है, नाइव बी सेल, इनमें से कौन सी बी सेल कौन से एपिटॉप के साथ फिट हो सकती है as per the shape complementarity? A 2 के साथ। क्या कोई और भी आपको ऐसा लग रहा है जो बाइंड कर सकता है? नो। तो जैसे ही इनमें से एक सेल बाइंड करती है तो जो सेल बाइंड नहीं करी, अब ये कुछ दिन और सर्वाइव करेंगी। इस बीच में अगर इन्हें इनके हिसाब का एंटीजन मिल गया तो बढ़िया बात है, अगर नहीं मिला तो ये मर जाती हैं अपोप्टोसिस के द्वारा। तो हमने इनको खत्म कर दिया, फिलहाल मामला साफ। जो बी सेल फिजिकली एंटीजन के एपिटॉप से बाइंड कर जाएगी, बाइंड करते ही असल में जो आपका ये एंटीबॉडी है ये एक तरह का रिसेप्टर है, रिसेप्टर फॉर the antigen. ये सिग्नल सेल के अंदर जाता है, न्यूक्लियस में बदलाव करता है, कुछ खास जीन्स को एक्टिवेट कर देगा और आने वाले कुछ घंटों के अंदर ये वाले सेल्स पर्टिकुलर ये डिवाइड होना शुरू हो जाएंगे। A A A A A A A A, और सबके पास सेम उसी तरह के एंटीबॉडी। क्या बोलते हैं इसको?
हाँ जी, इसे बोलते हैं क्लोनल सिलेक्शन। मतलब हमारे पास जो बी सेल के डिफरेंट क्लोन्स थे उनमें से एक क्लोन सेलेक्ट कर गया जो उससे बाइंड कर सकता था। इसी टाइम एक बी सेल और भी थी, वो बी सेल उसके पास जो रिसेप्टर था वो बाइंड करने लायक था। मैं इसको कलर दूसरा दे देता हूं, एपिटोप नंबर 3 से। और नतीजा ये वाली बी सेल भी, बी ही लिख दिया मैंने इसको, ये सेल भी क्लोनल सिलेक्शन करके डिवाइड कर गई है। अब क्योंकि इसी सेल से डिवाइड हुए हैं तो जितनी भी ये बी सेल हैं ये सब के सब एक दूसरे की क्लोन है। आप जानते हो ना, जो सेल का डिवीजन होता है वो माइटोसिस के द्वारा होता है। माइटोसिस से identical, genetically identical cells create होती हैं। क्या ये बात समझ में आ गई? मैंने थोड़ा सा गलत बना दिया है तो इसको मैं करेक्ट कर रहा हूँ स्क्वायर की शेप देने के लिए। अब ध्यान दीजिएगा, अब जो मैं बोलने वाला हूँ आगे, अब है सारा खेल। अब अगर मैं इनसे ये एंटीबॉडी निकाल लूँ, प्यूरिफाई कर लूँ एंटीबॉडी, तो इन एंटीबॉडीज को मैं मोनोक्लोनल एंटीबॉडी बोलूंगा, शॉर्ट फॉर्म में MAB। समझिए क्यों बोल रहे हैं हम लोग इसे मोनोक्लोनल। एक बी सेल के जो क्लोन्स बने थे उस क्लोन से आइसोलेट किए गए एंटीबॉडी। अब नोटिस कीजिए, मोनोक्लोनल एंटीबॉडी जिसे हम मोनोक्लोनल बोलते हैं वो एक ही टाइप के एपिटोप को पहचान सकते हैं। इस केस में हम इसे बोलेंगे एंटी 2। ये जो एंटी 2 बोला मैंने, ये एपिटोप वर्ड के लिए इस्तेमाल किया, सॉरी एंटी 3, एंटी 3 एपिटोप के अगेंस्ट मोनोक्लोनल एंटीबॉडी। यहां तक बात समझ में आ रही है या नहीं? सेम ऐसे ही जो आपकी ए वाली सेल्स थी, आपने उनसे एंटीबॉडी आइसोलेट कर ली है। इन एंटीबॉडीज को आप क्या कहोगे?
ये हैं हमारे एंटी टू मोनोक्लोनल एंटीबॉडी। अब हमने क्या करा, इन दोनों को एक ही टेस्ट ट्यूब में डाल लिया। अब क्या बोलेंगे ना, पॉलीक्लोनल एंटीबॉडी। बात समझ में आई या नहीं आई? अरे तो भाई चार बना दूं यहां पे और आधा घंटा लगा करके, ये तो अपने आप अज्यूम करो ना कि हमने मिक्स कर दिए हैं मल्टीपल। अब यहां बनाने बैठूंगा हर एक टाइप के आपके लिए, पॉली का मतलब है चलो 10 टाइप के, तो 10 टाइप के डायग्राम ड्रॉ करूंगा तो हो गया काम खत्म। तो what is the difference between monoclonal and polyclonal? Monoclonal antibodies वो होते हैं जो एक ही बी सेल के क्लोन से बनाए गए हैं और ये एक ही एपिटोप को पहचानते हैं, इसको हम लोग ऐसे बोलेंगे। पॉलीक्लोनल में मल्टीपल बी सेल्स के क्लोन से बनाए गए एंटीबॉडीज जब मल्टीपल एपिटोप्स को पहचानते हैं। जनरली पॉलीक्लोनल सेम एंटीजन पहचानेगा, सेम एंटीजन के multiple epitope, monoclonal same antigen के सेम एपिटोप को पहचानेगा। तो हम लोग अक्सर प्रिसाइजली रिसर्च करने के लिए और कई काफ़ी हद तक डायग्नोस्टिक में भी हम लोग मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ का इस्तेमाल करना चाहते हैं, यहाँ तक कि ट्रीटमेंट में भी। तो इसलिए मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज़ बनाने की जो प्रोसेस है वो बड़ी खास बन जाती है। मोनोक्लोनल एंटीबॉडी को प्रोड्यूस करने के लिए जो ट्रेडिशनल मेथड है, क्या नाम है उसका? Hybridoma technology. अब इसको समझते हैं हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी होती क्या है। हाइब्रिडोमा टेक्नोलॉजी के अंदर हमने एक माइलोमा सेल ली है। माइलोमा सेल एक तरह की बी सेल है जो कैंसरस है, ठीक है, मतलब एंटीबॉडी बनाने वाली सेल है लेकिन है कैंसरस। तो नतीजा ये, अगर मैं इसके फिनोटाइप की बात करूं तो ये एंटीबॉडी नहीं बना पाती। एंटीबॉडी बनाने वाली सेल थी, सॉरी एंटीबॉडी बनाने वाली सेल थी ये, लेकिन अभी जो है ये इसकी एबिलिटी खो चुकी है, तो ये आईजी नेगेटिव कहलाती है। जब भी कभी किसी फिनोटिपिक प्रॉपर्टी को दिखा के हम नेगेटिव करें तो मतलब उसके अंदर, उस ऑर्गेनिज्म में या उस सेल के अंदर वो पर्टिकुलर जीन काम नहीं करती।
ये इमोर्टल है, कैंसरस है, तो जब तक न्यूट्रिशन मिलेगा जिंदा रहेगी। साथ में हमने ये खास तौर से इस तरह की सेल ली है जिनमें टीके नाम का एंजाइम नेगेटिव हो और जिसमें HGPRT नाम का एंजाइम नेगेटिव हो। ये दोनों के दोनों एंजाइम साल्वेज पाथवे के हैं। साल्वेज पाथवे में क्या होता है? साल्वेज पाथवे न्यूक्लियोटाइड के लिए होती है। जो हमारे पास टूटे फूटे न्यूक्लियोटाइड्स हैं उनसे सही न्यूक्लियोटाइड बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। टीके की फुल फॉर्म है थाइमिडिन काइनेज। HGPRT की फुल फॉर्म है हाइपोxanthine ग्वानिन फॉस्फोराइबोसिल ट्रांसफरेज। ये प्यूरिन्स और पायरामिडिन के न्यूक्लियोटाइड बनाने वाली पाथवे होती है, लेकिन वो जो ऑलरेडी छोटे मोटे टुकड़ों के रूप में हमारे पास पड़े हुए हैं। अभी क्या होता है कि हम एक दूसरी सेल और लेते हैं, मतलब जैसे हमें किसी के अगेंस्ट जो एंटीबॉडी बनाना है, तो एक एंटीजन था मेरे पास, इस एंटीजन को हमने रैबिट में या फिर चूहे में इंजेक्ट किया। शर्त यह है कि जो भी आप माइलोमा सेल जिस एनिमल की लोगे उसी ऑर्गेनिज्म के अंदर आप इंजेक्ट करोगे। तो मान लेते हैं हमने माउस का लिया है माइलोमा सेल, तो हमने ये एंटीजन इंजेक्ट किया, 2 वीक तक वेट किया और 2 वीक के बाद इसकी हमने बी सेल आइसोलेट कर ली। हमने चेक कर लिया, कंफर्म कर लिया कि इस बी सेल से वही एंटीबॉडी बनते हैं जो एंटीबॉडी एंटीजन से बाइंड करते हैं। अब now what we have done, हमने ये बी सेल ले ली। इन बी सेल के सरफेस पर वो एंटीबॉडी है जिस एंटीबॉडी को हम चाह रहे हैं उस एंटीजन के अगेंस्ट। ये नॉर्मल बी सेल है, आईजी बनाती है। ये नॉर्मल बी सेल है तो इसकी उम्र भी होगी एक। ये नॉर्मल बी सेल है, इसका टीके एंजाइम काम करता है, इसका HGPRT enzyme काम करता है। अब हम इन दोनों सेलों को फ्यूज कर देते हैं। अगेन बेशक हम डायग्राम में कुछ भी दिखाते रहें, लेकिन जब भी आप कभी टेस्ट ट्यूब में काम कर रहे होते तो आपके पास हजारों की मात्रा में माइलोमा सेल्स हैं, हजारों की मात्रा में बी सेल्स हैं, और फिर आपने सबको फ्यूज करने के लिए माहौल दे दिया। आप पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोल का इस्तेमाल कर सकते हैं सेल फ्यूजन के लिए, या फिर आप इलेक्ट्रिक फ्यूजन का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप एप्स्टीन बार वायरस का इस्तेमाल कर सकते हैं जो सेल फ्यूज कराने में बहुत रोल निभाती है।
जैसे जो मैंने कभी मोनोक्लोनल एंटीबॉडीज बनाए हैं तो मैंने हमेशा एप्स्टीन बार वायरस का इस्तेमाल किया है। अभी जब हमने ये सेल को फ्यूज़ करा दिया तो ज़रूरी थोड़ी है कि माइलोमा के साथ बी ही फ्यूज़ करेगी, क्योंकि ये केमिकल्स जो हैं ये केवल दो सेल्स को फ्यूज़ कराने के लिए, चाहे वो कोई भी सेल हो। तो मेरे पास जो पॉसिबल कॉम्बिनेशन है जो बन सकते हैं, इनमें से एक कॉम्बिनेशन तो ये है कि मेरी दो बी सेल, क्या हो गया भाई, तो एक कॉम्बिनेशन तो मेरा ये है कि मेरी दो बी सेल आपस में चिपक गई। एक कॉम्बिनेशन ये भी है कि मेरी बी सेल फ्यूज ही नहीं हुई, और एक कॉम्बिनेशन है कि मेरी बी सेल फ्यूज कर गई है माइलोमा सेल के साथ। एक कॉम्बिनेशन ये है कि मेरी माइलोमा की दो सेल फ्यूज कर गई हैं, और एक कॉम्बिनेशन मेरे पास ये भी है कि जहां माइलोमा की सेल फ्यूज ही नहीं की। ये कुल मिला के ये पॉसिबिलिटीज हैं जो मुझे यहां देखने को मिल रही हैं। तुम्हारे हिसाब से कोई और पॉसिबिलिटी हो सकती है क्या? अब क्या करते हैं हम लोग, इन सब सेल्स को एक मीडियम पर ग्रो कराएंगे। इस मीडियम का नाम है HAT। इसमें बाकी सब कुछ है बढ़िया, सीरम वीरम पड़ा हुआ है, MEM type का मीडियम है, लेकिन साथ में तीन केमिकल और पड़े हुए हैं, HANT। H chemical का नाम है हाइपोज़ैंथिन, ये सबस्ट्रेट है। अगर HGPRT enzyme ठीक काम कर रहा होता है तो hypoxanthine can be converted to GMP और AMP। ठीक है। T का मतलब है थाइमिडाइलेट, जो थाइमिन होता है शुगर वगैरह जुड़ा हुआ, केवल फॉस्फेट नहीं है उसमें। तो अगर टीके एंजाइम अवेलेबल है ठीक ठाक काम करने वाला, तो this will convert to TMP, CMP या फिर UMP। मतलब आपको पांचों न्यूक्लियोटाइड मिल गए RNA DNA बनाने के लिए, सिंपल सी बात यह है। और जो A है, A का नाम है अमीनोपेटेरिन, PETARIN, शायद यही स्पेलिंग है इसकी। अमीनोपेटेरिन जो है ये एक जहर है और ये de novo pathway of nucleotide को बंद कर देता है, उसको होने देता है। अभी क्या है कि हमारी सेल्स में सिस्टम इस तरह से रखा गया है कि अगर डीएनए रेप्लिकेट नहीं कर सकता, आरएनए बन नहीं सकता, तो सेल मर जाएगी। डीएनए को लगातार रेप्लिकेट करते रहने के लिए, आरएनए को लगातार बनते रहने के लिए हमें न्यूक्लियोटाइड चाहिए, और न्यूक्लियोटाइड्स प्रोवाइड कराने का जिम्मा है डी नोवो पाथवे का और साल्वेज पाथवे का। अगर डी नोवो काम नहीं करती तो साल्वेज काम करेगी। अब इस हैट मीडियम पे डलते ही जो इमीडिएटली जो सेल मर जाएगी, कौन सी मरेगी सेल? सबसे पहले जो इमीडिएटली मरेगी वो है आपकी माइलोमा सेल। क्यों? माइलोमा सेल में नोटिस कीजिए, साल्वेज पाथवे के एंजाइम खराब है और इस एक ही वजह से डी नोवो पाथवे चल नहीं सकती। तो नतीजा, माइलोमा सेल के पास कोई और रास्ता नहीं है न्यूक्लियोटाइड बनाने का। तो सबसे पहले मरने वाली सेल है माइलोमा, ये भी और माइलोमा ये भी। तो ये दोनों सेल मर जाती हैं। अभी आपकी ये बी सेल्स और ये जो बी के कंजुगेट्स हैं ये आराम से काम करते रहते हैं, क्योंकि इनके पास चाहे इस मीडियम में डी नोवो नहीं चल सकती, बट इनके पास एंजाइम थे, टीके पॉजिटिव, HGPRT positive, मतलब ये काम ठीक ठाक काम करेगी। अब क्योंकि ये दो सेल जो फ्यूज करी हुई हैं इनको भी देख लेते हैं। इन दोनों सेलों का जो जीनोटाइप है, अब जीनोटाइप देखिए, एक सेल से आया आईजी नेगेटिव ऑब्लिक दूसरी सेल से आया आईजी पॉजिटिव, मतलब इसके पास जीनोम में एक कॉपी है खराब आईजी की और दूसरी कॉपी है सही आईजी की। तो बताइए एंटीबॉडी बनाएगा या नहीं बनाएगा? सेम ऐसे ही एक कॉपी मिली है ऐसे टीके नेगेटिव और दूसरी कॉपी है टीके पॉजिटिव, तो बताइए टीके एंजाइम काम करेगा या नहीं करेगा? तो सेम इसी लॉजिक से इसका HGPRT भी काम करने वाला है, यानी कि जो ये हाइब्रिड सेल्स हैं इन सेल्स के अंदर एबिलिटी है HAT medium पे सर्वाइव करने की, जैसे कि बी सेल सर्वाइव कर रही थी। लेकिन इसमें एक खास फीचर और आई है माइलोमा सेल की कि ये इमोर्टल है, कैंसरस है ये। तो ये वाली प्रॉपर्टी यहां मेंटेन रह जाती है। नतीजा आफ्टर फ्यू डेज अपनी उम्र पूरी होने की वजह से ये नॉर्मल बी सेल मर जाती हैं, लेकिन ये सेल सर्वाइव करती रहती है। तो अभी क्या हुआ, अब आप पा रहे हो आफ्टर सम टाइम यहां पर केवल एक ही सेल की पॉपुलेशन है हर जगह जो ग्रो कर रही है, और ये है आपकी हाइब्रिडोमा सेल्स, इन्हें हम हाइब्रिडोमा कहते हैं।
अब इन सेल्स को आप कल्चर मीडियम में और ग्रो करो और ग्रो करो और फिर इसे एंटीबॉडी बनाने के लिए इंड्यूस करो, तो फिर आपको एंटीबॉडी मिल जाएंगे। अगर आपने यहाँ पे केवल एक ही सेल के क्लोन का इस्तेमाल किया था, मतलब आपने एक ही हाइब्रिडोमा उठाई, तो आप इससे बनने वाले एंटीबॉडीज को बाद में MAB कहोगे। अगर आपके पास मल्टीपल हाइब्रिडोमा है अलग अलग टाइप के, क्योंकि याद है ना शुरुआत में हमने सारी बी सेल ले ली थी चूहे की निकाल करके, तो उसमें तो कई तरह की बी सेल होंगी। तो अगर आपने कई सारे हाइब्रिडोमा को मिला के पॉपुलेशन बना रखी है तो आप जो एंटीबॉडी बना रहे हो पॉलीक्लोनल है। तो जनरली ये मेथड इस्तेमाल किया जाता है और हैट मीडियम का ये प्रिंसिपल था। तो ये क्वेश्चन यहाँ तक? हाँ जी, उसके पास मतलब एंटीबॉडी बनने की जो प्रोसेस है, इस प्रोसेस में काफ़ी कुछ होता है। ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसक्रिप्शन के बाद में पोस्ट ट्रांसक्रिप्शन मॉडिफिकेशन, फिर ट्रांसलेशन, फिर बहुत सारा पोस्ट ट्रांसलेशन मॉडिफिकेशन। तो यहाँ पे इस प्रोसेस में कहीं भी इस सेल के अंदर दिक्कत हो सकती है। हो सकता है एंटीबॉडी पूरा बनता ही ना हो, बनता हो टुकड़ों में बनता हो, बनता भी हो लेकिन काम ना करता हो, लेकिन अल्टीमेटली ये एंटीबॉडी का असर कभी दिखाते नहीं है। अगर ये अपने एंटीबॉडी बनाएगी तो फिर हमारे लिए दिक्कत खड़ी हो जाएगी, तब ये हमारे इस मतलब के सेल नहीं है। मार्केट में इस तरह की commercially available myeloma cell available हैं जो ये फिनोटाइप दिखाती हैं। ये हम लोग अपने आप नहीं बनाते सेल्स, कंपनी वालों ने बना कर रखी हुई है। 5-6 लाख रुपए दो, 2-4 ml cell दे देंगे तुम्हें। अलग अलग ट्रेड नाम भी है इनके, ठीक है। तो एक होमवर्क दे सकते हैं आप तुम्हें। होमवर्क के लिए यही है कि commercially available myeloma cell for mAb production, 2-4 जरा नाम इकट्ठे करो, ठीक है, तब तुम्हें और जानकारी मिलेगी। ये जो हमने जो बात की है तो ये टेक्स्ट बुक बात है, केवल टिपिकल टेक्स्ट बुक। कोशिश करूंगा कि मैं तुम्हें इसका एक्सपेरिमेंट जो होता है मैं वो भी दिखा दूं अगर अवेलेबल है कहीं पर तो। कोई दिक्कत यहां तक? मैंने जो एंटीबॉडीज बनाए हैं मैप्स, तो मैंने बनाया ह्यूमन के, उसमें हम लोगों ने दो तरीके से किया है। हमने उन सेल्स को फ्यूज भी करा के देखा हुआ है और दूसरा हमने सीधा का सीधा बी सेल को ही कैंसराइज कर दिया। हमने क्या करा कि बी सेल को एप्स्टीन बार वायरस का इन्फेक्शन दे दिया। एप्स्टीन बार वायरस आप जानते होंगे ये वाट क्रिएट करता है, वाट, ये कैंसर एक टाइप का ट्यूमर्स। तो बी सेल को इस तरीके से हम लोग मॉडिफाई कर सकते हैं।
चलिए फिर आज के लिए हम लोग यहीं पर रुकेंगे। अगर कोई और सवाल है तो आमंत्रित हैं, आप पूछ सकते हो सवाल अपना।